400 पार होगी तभी हिंदू राष्ट्र बनेगा। दूसरी पार्टी की मानसिकता नहीं है, वो वोट की राजनीति करते हैं। ये हिंदुओं का देश है, हिंदू राष्ट्र है और हिंदू राष्ट्र बन के रहेगा।
जो शंकराचार्य हमारे सनातन धर्म के राष्ट्रपति हैं, हमारे सिरमौर हैं, हमारे उर्द हैं, हमारे तिलक हैं, हम उनके सम्मान सदैव करते हैं। राजा जैसा चाहता वैसे कार्य करता है, परंतु हम सब लोग शंकराचार्य जी के साथ हैं।
कोई उनके कामों का विरोध नहीं कर रहे, सिर्फ मोदी जी का, क्योंकि मोदी जी जो आज कर रहे हैं ईमानदारी से काम कर रहे हैं। ने सुना होगा जब से देश आज़ाद हुआ है तब से दो मुद्दे ही रहे हैं, एक तो गरीबी, एक नौकरी। हिंदू जब अपने बारे में बात करते हैं तो क्या तकलीफ हो रही है? आप पाकिस्तान में देख लीजिए, अफगानिस्तान में देख लीजिए, सीरिया में देख लीजिए, कहाँ उनके साथ हो रहा है। जितने मुसलमान हिंदुस्तान में सुरक्षित हैं वर्ल्ड में कहीं नहीं है। आज वर्ल्ड में सनातन की बात हो रही है, आज वर्ल्ड में हिंदुओं की बात हो रही है। आप घर घर उन्होंने शौचालय खुला दिया, आज सड़कों का जाल कैसे फैल गया। आप देखिए, हम नीचे ज़मीन की बात कर रहे हैं, चांद पे पहुंच गए हम।
और संत सनातन में ही अगर हमारी गाय सुरक्षित नहीं है तो क्या विदेशों में थोड़ी सुरक्षित रहेंगी।
आज के खास कार्यक्रम की क्या खास बात है हम जान लेते हैं। सर, आज जो ये आयोजन किया गया उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
आज ये कार्यक्रम जो रखा गया संतों द्वारा, अब की बार 400 पार, संतों का आशीर्वाद और हर संत इस कार्यक्रम में जमीन से जुड़ के लग चुका है, लोगों तक इस संदेश को पहुंचा रहे हैं। 400 पार होगी तभी हिंदू राष्ट्र बनेगा और हम लोग हिंदू राष्ट्र बनाकर ही छोड़ेंगे, तब तक दम नहीं लेंगे जब तक हिंदू राष्ट्र नहीं बनेगा, सनातनी राष्ट्र नहीं बनेगा। बिल्कुल उसमें कोई नेगोशिएशन नहीं है। और प्रधानमंत्री जब हम इतनी सीट दे लगा के भेजेंगे, लोग तरह तरह की बातें करते हैं, बात ये भी करते थे 370 के बारे में बात करते थे, लोग ये भी बोलते थे राम मंदिर की डेट नहीं बताएंगे, बोलेंगे राम मंदिर बनाएंगे। माननीय प्रधानमंत्री जी ने बहुमत आते ही वो सारे जितनी बातें कही थी वो कर दी। अब माननीय प्रधानमंत्री जी हिंदू राष्ट्र भी बनाएंगे।
लेकिन संतों का सारा सहयोग जो है वो बीजेपी को ही क्यों, दूसरी पार्टी से भी उम्मीद की जा सकती है हिंदू राष्ट्र की?
दूसरी पार्टी की मानसिकता नहीं है, वो वोट की राजनीति करते हैं। और हमारे प्रधानमंत्री और हमारे संत जो हिंदुत्व की बात करते हैं, दूसरी पार्टियां हिंदुत्व की बात तो करने की तो बात छोड़िए, हिंदुत्व को काटने की कोशिश कर रही हैं। ये हिंदुओं का देश है, हिंदू राष्ट्र है और हिंदू राष्ट्र बन के रहेगा।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर। क्या कहना चाहेंगे आप?
आज के लिए बहुत ही सुखद और आनंद का पल है। संतों के द्वारा हमारे जीवन में एक मार्गदर्शक, राष्ट्र को भी एक कहते हैं ना कि गुरु की आवश्यकता होती है, तो राष्ट्र में संत समाज का आज अभिमानी जी ने बताया कि राष्ट्र कल्याण के लिए ये जो कार्य किया गया, इससे हमारे राष्ट्र के उत्तम कार्यों के लिए संतों को, क्योंकि जीवन को एक प्रगति पथ और जीवन को साधना की तरफ ले जाने का ये संकल्प।
बात बताइए सर, जैसे कि आज सारे संत समाज ने जो है वो इकट्ठे होके 400 पार के लिए जो एक आह्वान जो है वो यहाँ पे किया। लेकिन सवाल ये उठता है कि जिस वक्त राम मंदिर का जो है वो उद्घाटन होने जा रहा था, शंकराचार्य जो है वो नाराज थे, तो उस वक्त जो है संत आपस में बिखर गए थे, ऐसा क्यों?
देखिए, जो शंकराचार्य हमारे सनातन धर्म के राष्ट्रपति हैं, हमारे सिरमौर हैं, हमारे उर्द हैं, हमारे तिलक हैं, हम उनके सम्मान सदैव करते हैं। आप जानते हैं ना कि हमारे जब भी शंकराचार्य जी आएंगे तो उनका सिंहासन लगेगा, वो एक सहज कुर्सी पे नहीं बैठते हैं, उनका सिंहासन होगा और उस सिंहासन पे ही विराजमान होंगे। तो उन्होंने आपने देखा होगा मुहूर्त को भी लेकर के बहुत सारी बातें आई हैं, बहुत सारे, तो परंतु राजा का जो संकल्प होता है, राजा जैसा चाहता है वैसे कार्य करता है, परंतु हम सब लोग शंकराचार्य जी के साथ हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। तो देखिए आज जो है वो यहाँ पे bjp के समर्थन में जो है वो सारे संत समाज जो हैं वो इकट्ठे हुए हैं और लोगों से भी यहाँ पे बात कर लेते हैं। सर क्या कहना चाहेंगे, आज तमाम संत जो हैं वो यहाँ पे इकट्ठे हुए आज और bjp की प्रचंड जीत के लिए जिस तरीके का आह्वान जो है वो कर रहे हैं, संतों को क्यों आना पड़ रहा है राजनीति के बीच में घुसने?
मैं स्वामी चंद्रदेव जी महाराज, फाउंडर चेयरमैन और ग्लोबल संत समाज कल्याण फाउंडर, ये मैंने ही प्रोग्राम कर रहा हूँ। संतों को इसलिए आना पड़ता है, जब भी कोई लोग भटक जाते हैं तो संतों का काम होता है उनको मार्गदर्शन देना, तो इसलिए संत जो है मार्गदर्शन के लिए आए हैं। आज जो है सनातन धर्म के लिए और मोदी जी के लिए लोग किसी का विरोध नहीं कर रहे, मोदी जी का विरोध कर रहे हैं, कोई उनके कामों का विरोध नहीं कर रहे, सिर्फ मोदी जी का, क्योंकि मोदी जी जो आज कर रहे हैं ईमानदारी से काम कर रहे हैं और उनका कोई लालच नहीं है, उनको कोई मकसद नहीं है, वो देश के लिए काम कर रहे हैं, आपकी महिलाओं के लिए काम कर रहे हैं। जो भी वो देखते हैं, कोई हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई नहीं देख रहे, जो गरीब आदमी है वो चाहे हिंदू हो जो मुस्लिम, सबको जो उनका सबकी सेवा कर रहे हैं, सबको अनाज बना रहे हैं। किसानों के लिए भी जो है आपने देखा होगा उनके घर में पैसा जा रहा है, समझे ना, कोई ऐसा वर्ग नहीं है जो जिस छुटा हो। और जो रही बात यूथ की, यूथ के लिए भी इतना काम कर रहे हैं, यूथ कहाँ तरक्की कर रहे हैं लोग नौकरियों के लिए सब चीज़ें के नौकरी आज भी की बात कर रहे हैं, कब नहीं है। ये जो मुद्दा है आपने सुना होगा, जब से देश आज़ाद हुआ है तब से दो मुद्दे ही रहे हैं, एक तो गरीबी, एक नौकरी, दो ही चीज़ें हमेशा रही हैं। तो ये नई चीज़ क्या है जो मोदी जी के पीछे पड़े हुए हैं सब लोग, तो इसलिए हम कहें कि लोगों को समझाओ आप।
लेकिन तानाशाही का भी तो आरोप लगता है कि जबरन जो है वो करवाया जा रहा है। सवाल यहाँ पे भी ये भी उठता है कि 2014 के बाद ही हिंदू राष्ट्र के, का जो है वो आगाज़ हुआ, हिंदू राष्ट्र की मांग होने लगी, चाहे फिर उसमें बागेश्वर धाम के धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री हों, वो भी लगातार जो है वो हिंदू धर्म की और हिंदू राष्ट्र की बात करते थे। आपको लगता है हिंदू राष्ट्र जो है वो संविधान के अनुसार हो सकता है?
संविधान किसने लिखा था?
अंबेडकर जी ने।
संविधान ने किसने बनाया था?
अंबेडकर जी ने देश के लिए बनाया था, जनता के लिए बनाया था।
किसके लिए बनाया था? किसके लिए बनाया? देश के वासी, जब देश के वासी संत और ब्राह्मण हिंदू जब अपने बारे में बात करते हैं तो क्या तकलीफ हो रही है? पहले प्राइम मिनिस्टर मंच से बोलता था, सबके से जो है सब चीज़ें हैं उन पे हक जो पहले माइनॉरिटी का, काहे की माइनॉरिटी है? पच्चीस तीस करोड़ है, वो माइनॉरिटी हो, माइनॉरिटी होगी। सिख देखो, पारसी देखो, जो छोड़े हैं उन्होंने तो कभी नहीं कहा। तो ये सब चीज़ें हैं कि क्यों नहीं हम मांगे मांगे अपनी मांग भाई? हिंदू राष्ट्र क्यों ना मांगे? हिंदू होने के बाद हम क्यों ना? एक सनातन धर्म ऐसा है वर्ल्ड में जहाँ जाएगा प्यार की बात करेगा, और दूसरा इस्लाम है जहाँ देख लीजिए आप, पाकिस्तान में देख लीजिए, अफगानिस्तान में देख लीजिए, सीरिया में देख लीजिए, कहाँ उनके साथ हो रहा है, आपस में कटमट रहे हैं। जितने मुसलमान हिंदुस्तान में सुरक्षित हैं वर्ल्ड में कहीं नहीं है, क्योंकि हम प्यार की बात करते हैं। सनातन जो है हमारा प्यार की बात करता है। हमारे पंडित, हमारे साधु, हमारे संत सब प्यार की बात करते हैं, काटने की बात नहीं करते। हमारी एक जो बहन बिटिया, उसने पता नहीं क्या बोल दिया था तो सर कट, कल नूपुर शर्मा के बारे में क्या क्या लोग बोलने लगे।
नूपुर शर्मा।
तो ये सब चीज़ें हैं, इसके लिए हमें मजबूत होना पड़ेगा। अभी आपने देखो दो मुसलमानों ने दो बच्चों को काट दिया, तो अगर हिंदू राष्ट्र का मतलब ये है कि प्यार, मोहब्बत, इंसानियत, तो इसलिए अगर मैं चाहता हूँ कि हर जगह हो। और आपने देखो हिंदुस्तान की बात नहीं है, आज वर्ल्ड में सनातन की बात हो रही है, आज वर्ल्ड में हिंदुओं की बात हो रही है। आपने देखा होगा आज बहुत मुसलमान जो है हिंदू में कन्वर्ट हो रहे हैं, सऊदी अरेबिया में देखिए मंदिर खुल रहे हैं। तो ये सब हिंदू राष्ट्र की तो बात है, हमें क्यों नहीं बोलना चाहिए ये बात?
लेकिन, लेकिन अगर बात की जाए तो सनातन के लिए जिस तरीके से बोला जाता है, लगातार अपने ही हिंदू लोग जो है वो सनातन के ऊपर प्रहार करते हैं, चाहे वो राजनीतिक क्यों ना हो, चाहे वो स्टालिन हो, कोई जो है डेंगू मलेरिया बताता है, कोई जो है रा, रामचरित मानस को जो है वो गलत ठहराता है। ये लगातार बोला जाता है कि शूद्र जो है वो विरोधी हैं ये ग्रंथ, उनको लेके आप क्या?
देखिए ये सब जो है आज पचहत्तर साल बाद शोर मचा रहे हैं ये बात। पहले का जो जिन्होंने बोला पहले हिंदुस्तान में ही रहते थे ना, समझे ना। तो ये जो विरोध कर रहे हैं वो सिर्फ अपनी पावर के लिए, पैसे के लिए, अपने परिवार के लिए कर रहे हैं। जितने जो अभी इकट्ठे हुए हैं, कौन है? परिवारवाद वाले, चाहे अब आप किसी का भी नाम लो, जितनी पार्टियां इकट्ठी हो रही हैं परिवार की, जिसने आपने स्टालिन का नाम लिया, क्या है परिवारवाद है, दूसरे लोग परिवार की बात कर रहे हैं, तो सब परिवार की बात कर रहे हैं। सिर्फ एक मोदी है जो देश के बारे में कर रहा है। तो हम इसलिए हमारा संत है, हम संत जितने हैं, हमारा मकसद है, हमारा इच्छा है और हमारी कोशिश है कि ऐसे लोग जो देश के बारे में बात करें, जो महिलाओं के बारे में बात करें, जो तरक्की के बारे में बात करें। आज देखिए कहाँ था, आप घर घर उन्होंने शौचालय खुला दिया, समझे। घर घर देखिए, अब जो सड़क, आज सड़क की बात कर रहे थे, आज सड़कों का जाल कैसे फैल गया। आप देखिए हम नीचे ज़मीन की बात कर रहे हैं, चांद पे पहुंच गए हम, समझे, आप मंगल की बात कर रहे हैं। तो ये सब उनको नज़र नहीं आता। उनका मकसद क्या है? सिर्फ मोदी, मैं कह रहा कोई काम की बात हो तो मोदी विरोध की बात कर रहे हैं, इसलिए हम मोदी ये प्रोग्राम कर रहे हैं। अब की बार मोदी सरकार चार सौ बार।
जी बहुत बहुत धन्यवाद जी। आ, सर मैं एक सवाल जो है वो मैं आपसे ले, आ, लेना चाहूँगी कि संतों का ही एक जो है ग्रुप जो है, एक समूह जो है वो पिछले दिनों लगातार जो है वो ये ऐलान कर रहा था, ये आह्वान कर रहा था कि गाय को जो है वो राष्ट्रीय माता जो है वो घोषित कर देना चाहिए। लेकिन अगर बात करें तो एक विशेष समुदाय जो है जिस तरीके से गौ हत्या होती है, गौवंश जो है उसकी हत्या होती है, उसको लेके पूरा संत समाज जो है वो क्या सोचता है?
संत समाज तो यही सोचता है कि गाय को राष्ट्रमाता घोषित करना चाहिए और ये होना भी चाहिए, समझ, क्योंकि हमारा देश जो है ऋषि महर्षियों का देश है, संत सनातन का देश है, और संत सनातन में ही अगर हमारी गाय सुरक्षित नहीं है तो क्या विदेशों में थोड़ी सुरक्षित रहेंगी। इसलिए हम सबको ये मांग करनी चाहिए, जो विरोध कर रहे हैं उनको भी भगवान सद्बुद्धि देना चाहिए कि वो भी गाय माता है, इसलिए उनको राष्ट्र माता घोषित करना चाहिए।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो देखिए, आज जो है वो पूरा संत समाज जो है वो इकट्ठा हुआ है, सबकी, अ, सबने जो है वो ये आह्वान किया है, सबकी एक मांग है कि अब की बार जो 400 पार की बात जो है वो बीजेपी सरकार कर रही है, तो बाकी में ही अब की बार संत समाज जो है वो भी बीजेपी के साथ है और अब की बार 400 पार जो है वो लेके जाएंगे, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी जो हैं वो सनातन की बात करते हैं, देश की बात करते हैं, देश की जनता की बात करते हैं, ना कि परिवारवाद की। आप क्या सोचते हैं हमें जरूर बताइएगा। बने रहिए हमारे साथ।
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।